काला धागा क्यों बांधा जाता है? रहती है कृपा शनिदेव की, नहीं नज़र लगती है किसी की। नमस्कार, मैं Astro Guruma Dr Jyoti Joshi आप सभी ज्योतिष प्रेमियों का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज के भाग में हम अत्यंत महत्वपूर्ण विषय पर वार्तालाप करने वाले हैं। इस विषय का संबंध श्रद्धा एवं अंधश्रद्धा से भी है। अर्थात कुछ लोग इसे श्रद्धा कहेंगे तो कुछ लोग अंधश्रद्धा भी कह सकते हैं, लेकिन यह विषय हमारे धर्म की परंपरा का एक हिस्सा है। महत्वपूर्ण बात है कि उसके पीछे शास्त्रीय कारण है। वह विषय है काला धागा क्यों बांधा जाता है। विषय से उसकी गंभीरता आपको पता चल गई होगी। तो काला धागा क्यों बांधा जाता है, उससे क्या लाभ होता है, इस विषय पर आज हम विस्तार से वार्तालाप करने वाले हैं। इसीलिए आज के भाग को अंत तक अवश्य देखें। साथ ही यह शास्त्रीय जानकारी आपको अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर भी करें ताकि दूसरों तक जानकारी पहुंच सके। हमारे धर्म में कई छोटी-छोटी परंपराएं पौराणिक काल से चलती आ रही है, जिनके पीछे शास्त्रीय कारण है। सच कहा जाए तो उनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। अर्थात यदि कोई किसी चीज़ का पालन करता है उससे उसका नुकसान भी नहीं होगा। यदि कुछ होता है तो लाभ ही प्राप्त होगा। विशेष बात है कि उसे हम अत्यंत सरलता से कर सकते हैं और वे अत्यंत प्रभावशाली भी है। लेकिन किसी भी परंपरा को अंधश्रद्धा कहना, उसे अस्वीकार करना, यह बीच के काल में फैशन हो गई थी। परंपराओं के पीछे जो शास्त्रीय कारण होते हैं उन्हें ना समझते हुए सीधे अंधश्रद्धा कहना शुरू हुआ। उसमें भी कुछ चीज, अच्छी चीज़ों को नज़रअंदाज किया गया। काला रंग अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। हम छोटे बच्चे को कहीं नज़र ना लग जाए इसलिए छोटा सा काला टीका लगाते हैं। कई बार कुछ विशेष प्रसंगों में घर के बड़े अपने लड़कों और लड़कियों को काला टीका अवश्य लगाते हैं ताकि उन्हें किसी की नज़र ना लगे, किसी भी प्रकार की नकारात्मक शक्ति का उन पर प्रभाव ना हो। काले रंग का अपना स्वतंत्र महत्व है। ज्योतिष के अनुसार काला रंग शनिदेव के कारकत्व में आता है। साथ ही राहु और केतु के लिए भी काला रंग उपयुक्त माना जाता है। यदि आपको शनिदेव की साढ़े साती शुरू हो, उनकी ढैया शुरू हो, तो इस काल में आप काले धागे का उपयोग करते हैं तो वह आपके लिए लाभकारी रहता है। काला धागा आप दाएं हाथ को, बाएं पैर को, कमर को या गले में बांध सकते हैं।
उसके अत्यंत शुभ प्रभाव मिलते हैं। काला धागा बांधते समय उसका कुछ डिजाइन करना, उचित पद्धति से डेकोरेट करने से भी इसी प्रकार का शुभ प्रभाव प्राप्त होता है। पहले समय में कमर को काला धागा बांधने की परंपरा थी, जो हर घर में अवश्य पाली जाती थी। आज भी गाँवों में यह परंपरा पाली जाती है, जो अत्यंत महत्वपूर्ण और सकारात्मक होती है। कमर को जब काला धागा बांधा जाता है तो उससे नज़र लगने से सुरक्षा होती है। साथ ही वह धागा कमर पर लगातार घिसता रहता है। आज जब हम एक्यूप्रेशर शास्त्र का अध्ययन करते हैं तो उस स्थान के कई पॉइंट एक्टिवेट होकर व्यक्ति पर सकारात्मक प्रभाव होते हैं। पहले के समय में सामान्य रूप से पुरुष कमर को काला धागा बांधते थे, वह टूटने के बाद पुनश्च नया धागा बांधा जाता था। उसी प्रकार से जब हाथ में या पैर में काला धागा बांधते हैं तो वह खराब होने के बाद पुनश्च हम नया धागा बांध सकते हैं, उससे अत्यंत शुभ प्रभाव हमें प्राप्त होते हैं। तो प्रश्न यह है कि यह धागा कैसे बांधा जाए? तो मंगलवार के दिन हम यह धागा बांध सकते हैं। जिन्हें शीघ्र किसी भी की भी नज़र लगती है, जिन्हें आर्थिक स्थिरता नहीं मिलती, उनके लिए यह उपाय अत्यंत उपयुक्त होता है। यह धागा बांधने से पहले यदि हम उस पर नौ गांठें मारते हैं तो उसकी सकारात्मकता बढ़ती है। जैसा हमें पता है कि शनिदेव और मंगलदेव में शत्रुत्व है, फिर भी मंगलवार के दिन यह धागा बांधकर शनिदेव का बल बढ़ाने के लिए उपाय लाभकारी रहता है। अब प्रश्न यह भी निर्माण होता है कि काला धागा किसने बांधना नहीं चाहिए। तो कई बार मेष और वृषभ राशि के जातकों को काला धागा न बांधने की सलाह दी जाती है, क्योंकि मेष और वृश्चिक इन दोनों राशियों के स्वामी मंगलदेव है। मंगल और शनि में शत्रुत्व का रिश्ता है, जिस कारण मेष और वृश्चिक राशि के जातकों ने काला धागा बांधने से पहले ज्योतिषी सलाह अवश्य लेनी चाहिए, क्योंकि ज्योतिषी कुंडली में ग्रहों की स्थिति देखकर मार्गदर्शन करते हैं, इसलिए उनके मार्गदर्शन के अनुसार काला धागा बांधने का निर्णय लेना चाहिए। अब काला धागा बांधने से क्या लाभ होता है? तो सबसे पहला लाभ है कि नज़र नहीं लगती। कई बार लोग केवल इसी कारण से काला धागा बांधते हैं, लेकिन इसके अलावा भी उसके कई लाभ होते हैं, जैसे कि हमारी रोग प्रतिकारक क्षमता बढ़ती है, अर्थात काला धागा हमारे लिए सुरक्षा कवच के समान काम करता है। साथ ही करियर में ऊंचाई बढ़ती है, आर्थिक लाभ प्राप्त होता है, आनंद और समृद्धि मिलती है। काला धागा बांधने के बाद रुद्र गायत्री मंत्र का जाप करना भी लाभकारी रहता है। पैरों के दोनों अंगूठे को यदि आप काला धागा बांधते हैं तो पेट की परेशानी कम होती है, जिस कारण इस धागे का यह भी अत्यंत महत्वपूर्ण लाभ कहा जा सकता है। ये उपाय अत्यंत सरल है जो कोई भी कर सकता है। विशेष बात है कि इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप काला धागा हाथ में बांध सकते हैं, पैरों को बांध सकते हैं, गले में बांध सकते हैं या कमर को बांध सकते हैं। इनमें से कहीं पर भी आप काला धागा बांधे तो आपके लिए उपयुक्त होगा। साथ ही कुछ भी साइड इफेक्ट ना होने के कारण यह उपाय सभी ने अवश्य करना चाहिए। तो क्या आपने काला धागा बांधा है, और अगर बांधा है तो कहाँ बांधा है, यह कमेंट सेक्शन में अवश्य लिखें। इस प्रकार काला धागा क्यों बांधा जाता है, इस विषय के सम, को समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। हम यही रुकते हैं। अगले भाग में ज्योतिष की नवीनतम जानकारी के साथ हम पुनश्च अवश्य मिलेंगे। यह शास्त्रीय जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करना ना भूलें ताकि दूसरों तक पहुंच सके। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।